हेलो गाइस, मैं मुझो सिजी की, सिजी मास्टर गुरूप.com की तरफ से अज गाइस हमें स्टार्ट करेंगे एरे एरे किस तरीके से करते हैं तो उसके लिए फर्स स्टिप हमारा मैं तीन स्टिप में आप लोग पगरी बताऊँगा फर्स्टिप हमारा क्या है वो देखिए गई फर्स्टिप में हमारे पास क्यूब है मैंने क्या करा इसके लिए मॉडिफार टूल में आये सबसे पहले मॉडिफार में यहाँ पर आके हमने करा एरे ठीक है मुझे काउंटिंग करना है कितना यहाँ पर space देना है example के लिए मैंने इतना इतना इस फिर दिया counting करनी है मुझे कित्वी counting मुझे मैंने का 10 ठीक है यहाँ पर हमें change करना है तो हम change कर सकते हैं उसके बाद फिर दुबारा हमें array डालना है ठीक है मैंने array डाल लिया अब मुझे किस axis में चहिए मैंने इसे 0 किया ठीक है गाई सोर्य इसको 1.1 ठीक है मजहे इसकी जो है count saying करना है इसको zero करना है और इसको करना है 1.1 ठीक है तो change हो गया गई हमने करा इसको कितना 20 टैम यहाँ पर हो है 10 टैम सॉर्य तो 10 टैम हम यहां कर लेते हैं ठीक है फिर दुवारा से आते हैं काइस एरे और एरे देते हैं फिर इसको जिरो लास्ट बाला जो है उसको जिरो करते हैं इसको तो 1.1 करना है ठीक है 1.1 ठीक है यह 0 होगा और यह नीचे वाला है 1.1 ठीक है उसके बाद नीचे इसके जो हमारा तीसरा वाला लगाया है हमने इसे 0 कर यह गाईस और यहां थर्ड नूमबर वाला ठीक है 0.111 अब गैस देखिया यहाँ यहाँ पर मेरा टॉप है ठीक है जिसको मैंने यह डारेक्शन दिये ठीक रहते हैं और सेकेंड वाला मेरा वाइंट अश्के जिसको मैंने यह वाली डारेक्शन दिया और जो मेरे पास है three number वो मैं top की दे रहाँ height width and height depth और width का इसका part होता है तो हमारा यह क्या है इसको मैं बिर्थ मान लेता हूं और यह मेरी जो है depth है और यह मेरा उपर के लिए है यह मेरी जो है height है तो हमने यहाँ change गया हम एक जितना भी चाहिए हमने करा है हमने करा 10 time तो यह आगया हमारा यह तो एरे एक basic तो यह हो गया हमारा guys next tutorial देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए like and subscribe और comment करना ना भूलें बिलकुल अगर कोई भी problems है तो आम मुझे बताएं मैं आपको उस comment का जबाब दूँगा तो guys next मेरे जो पार्ट आएगा वो होगा polar array polar array हम किस तरीके से करते हैं तो guys thanks for watching अगर को ईटर दो करते हैं गार दो दो करते हैं